जब अपने बात की गूगल सर्च की तो हमने अंडर्चेंड किया कि गूगल का जो अल्गरिथम है वो अपने अल्गरिथम के तहब वेबसेट को क्राल करता है उसको इंडेक्स करता है अपने डेटाबेस में और जब कोई सर्च करें कोई इंफर्मेशन तो अपने डेटाबेस में सब इंफर्मेशन निकाल के उनको प्रोवाइड भी करता है Google कैसे कौन सी information provide करेगा या कौन सी information को number one पे देगा कौन सी information को second पे या top ten results देगा ये सारी चीज़ें Google कैसे decide करता है ये Google खुद बताता है कि वो 200 से ज्यादा सवाल पूचता है वो 200 से ज्यादा सवाल ये पूचता है कि कौन सी website उसको दिखानी चाहिए कौन सी website उसको नहीं दिखानी चाहिए यूजर क्या मांग रहा है उसके पास क्या पड़ा हुआ है और ये सब शीज़ें Google जब decide कर लेता है तो कुछ milliseconds के अंदर आपको millions of results दिखाता है उस search के against जो आपने उससे की होती है जो आपने उससे पूच्छा होता है तो हमें भी understand करना है कि वो दोसों से ज़्यादा सवाल क्या है जो Google पूचता है क्योंकि SEO इनी 200 सवालों के उपर optimize करने का नाम है तो अगर मैं आपको दूसरे अंदाज में बताऊँ तो ये जो Google के 200 से ज़्यादा सवाल है ये SEO factors के नाम से जाने जाते है हम technical जबान में इनको SEO factors केते हैं क्योंकि हमें ये पता है कि Google जब ये 200 सवाल पूचता है basically वो इन 200 सवालों के उपर scoring करता है ये scoring की base पे आपके पूरी website को एक number a lot होता है आप एक score win करते हैं और अगर आपका score बाकियों से अच्छा है तो आप उपर चले जाते हैं अगर आपका score अच्छा नहीं है या आपसे अच्छा किसी और website का score है तो वो उपर चली जाती है और ये पूरी की पूरी scoring का mechanism इसी को हमने बेतरीन करना होता है और ये सब चीजे हम SEO में पढ़ेंगे ये 200 से ज़्यादा क्या सवाल हो सकते है So for example Google ये पूछ सकता है कि आपकी website में क्या content है यूजर ने क्या search किया था और आपने क्या लिखा हुआ है और अगर लिखा हुआ है तो किस तरह से लिखा हुआ है और वो Google ये भी पूछ सकता है कि for example आपकी website कहा hosted है या आपने अपने website किस language में बनाई है क्या उसके ओपर डिजाइन अच्छा है क्या उसकी domain अच्छी है क्या उसकी domain sense बना रही है क्या आपने images डाले है क्या वो images optimized है इस सारी वो बेशुमार चीज़े है जो Google आप से पूछ सकता है असल में Google ये judge कर रहा होता है वो judge करने का तरीका उसको वो algorithm में महफूज है और हमें या किसी को उस algorithm का नहीं बता और इसी algorithm की वएशे जैसे कि हमने पहले जिकर किया था कि Google गूगल है अगर वो algorithm लोगों को मिल जाए और publicly वो आम हो जाए तो लोग क्या करेंगे उसको crack करने की कोशिश करेंगे और उसको बेतर करने की कोशिश करेंगे इससे results cheat होना शुरू हो जाएंगे और वो लोग उपर आना शुरू हो जाएंगे जो technically ज्यादा बेतर है और उनको लगता है कि वो गूगल को cheat करके ओपर आ सकते है हमें सिर्फ ये पता है कि गूगल pin ranking factors के ओपर हमें judge करता है और हमें score sign करता है लेकिन हमें ये नहीं पता कि वो kin किन basis पे और उप्तिमाइस करें जैसी हम इन तमाम factors को optimise करेंगे तो हम भी उपर आना शुरू हो जाएंगे और इन में बहुत सरे factors वेबसेट के उपर हैं जिनको हम on-page optimization कहते हैं कुछ factors वेबसेट के उपर नहीं हैं उनको हम off-page optimization कहते हैं on-page और off-page ये दो बड़ी types हैं या दो बड़ी तकसीम हैं आपकी SEO की जब भी हम SEO को देखते हैं तो हम उनको दो हिसों में तकसीम कर देते हैं on-page factors हम discuss करेंगे off-page factors भी हम later on discuss करेंगे लेकिन हम start on-page से करेंगे इस topic में ये बताना जरूरी था कि SEO on-page और off-page में divided है और हमने on-page कैसे करनी है और on-page में क्या-क्या हो सकता है और off-page भी हम discuss करेंगे जब हम on-page कर लेंगे ताकि आप लोगों को समझ आजे कि हम आगे क्या करने वाले हैं